दोस्तों Whatsapp तो आप सभी लोग अपने फ़ोन में यूज करते ही हैं, लेकिन क्या आपको पता है Whatsapp में नया अपडेट आया है?
नहीं।
नहीं ना, लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Whatsapp की वो कौन से अपडेट आए हैं जो कि बिल्कुल तबाही मचा कर रखा हुआ है। और ये अपडेट कई लोगों का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आया है। ये जो अपडेट आया है Whatsapp में वो आपको चैट और स्टेटस के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत दिनों से हमारे अपडेट आ रहे थे लेकिन चैट और स्टेटस को लेकर अपडेट नहीं आ रहे थे।
ये छोटी छोटी बातें पकड़ने लग गया छोटू।
लेकिन अब ये अपडेट आ चुका है और ये आपको कैसे मिलेगा और कैसे इसे यूज करना है तो वीडियो में सारा प्रोसेस बताया हुआ है।
तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं।
तो उसके लिए आपको अपने Whatsapp में कुछ Settings करना होगा। तो Settings कौन सा, उसे कैसे एक्टिवेट करना है, तो वीडियो में सारा प्रोसेस बताया हुआ है। तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आप स्किप करके तो देख लेते हैं, फिर हमें कमेंट करते हैं भाई ये हमारे फ़ोन में वर्क ही नहीं कर रहा है।
बात तो सही है। <laughs>
ऐसा बात नहीं है, सभी के फ़ोन में वर्क करेगा। आपके Whatsapp के अंदर ये अपडेट आया है, बाहर नहीं है, आपके Whatsapp में ही ये Settings है। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel.
तो दोस्तों हम आ गए अब अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि Whatsapp के कौन से वो अपडेट है जो कि बिल्कुल तबाही मचा कर रखा हुआ है। मैं आपको Whatsapp के चार अपडेट बताऊंगा जो कि बहुत ही वीआईपी अपडेट है, और जो चार नंबर का अपडेट है ना वो बहुत ही ज़्यादा वीआईपी है, इसलिए चार नंबर वाले अपडेट को जरूर देखिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल साबित होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट अपडेट के बारे में। तो यहाँ पर आपको अपने Whatsapp को ओपन कर लेना होगा और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, चैट का, स्टेटस का और कॉल का। लेकिन हमें स्टेटस देखना है तो डायरेक्टली हम स्टेटस के अंदर जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर स्टेटस देखते हैं। लेकिन अब क्या अपडेट आया है कि आप चैट के अंदर स्टेटस देख सकते हैं।
ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार?
हाँ, आपने सही सुना, चैट के अंदर ही आप स्टेटस देख सकते हैं। जैसे कि आप किसी से Chat कर रहे हैं, यहाँ पर सारे आपके चैट हैं, लेकिन आपको चैट के अंदर ये पता नहीं चल पाता कि कौन-कौन आज स्टेटस लगाया है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस जिसने आज स्टेटस लगाया है उसके डीपी के बाहर ग्रीन सर्किल हो चुका है। देख सकते हैं ये हो गया, ये हो गया, और भी हमारे दोस्त हैं जो कि आज स्टेटस लगाए हैं उसके सारे डीपी के बाहर ग्रीन सर्किल हो चुका है। और आप यहीं से अभी स्टेटस देख सकते हैं। डायरेक्टली आपके उसको डीपी पे प्रेस करना है और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं उसका स्टेटस यहाँ पर खुल गया। जिसका भी स्टेटस देखना है, जो जो स्टेटस लगा है डायरेक्टली उस पर खाली प्रेस करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसका स्टेटस यहाँ से हम डायरेक्टली देख सकते हैं। तो है ना बहुत ही वीआईपी अपडेट। अब हम बात करेंगे सेकेंड नंबर के अपडेट के बारे में, जो कि मुझे बहुत ही वीआईपी लगा और बहुत ही अच्छा लगा। जैसे कि हमें किसी को एनिवर्सरी विश करना है या फिर बर्थडे विश करना है, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, डायरेक्टली उसके चैट के अंदर जाते हैं, यहाँ पर कुछ लिखते हैं जैसे कि हैप्पी एनिवर्सरी, हैप्पी बर्थडे।
उसके बाद यहाँ पर सेंड करते हैं। या फिर किसी को इमे-, इमेज भेजना है तो डायरेक्टली आप क्रोम पर या फिर गूगल पर जाते हैं, वहाँ से इमेज डाउनलोड करते हैं और उसके बाद आप सेंड करते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखिएगा कि मैं बिना डाउनलोड किए हुए किसी को भी इमेज भेज सकता हूँ। यहाँ पर मुझे गूगल से इमेज डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और यहाँ पर मैं भेज सकता हूँ। तो यहाँ पर आप देखिएगा मैं कैसे करूँगा। डायरेक्टली हम गूगल पे चले जाते हैं और गूगल पे जाने के बाद जो भी यहाँ पर आपको सर्च करना है, जैसे कि हैप्पी एनिवर्सरी, हैप्पी बर्थडे, जो भी सर्च करना है सर्च कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं फ्लावर ले फ्लावर पे प्रेस किया और उसके बाद यहाँ पर आपको इमेज पर चले जाना है। डायरेक्टली आप इमेज पे चले जाइएगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे इमेज देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपको पसंद है यहाँ से डायरेक्टली उसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मुझे ये रोज का पसंद है, डायरेक्टली हम रोज पर प्रेस करते हैं तो यहाँ पर ये इमेज ओपन हो चुका है। और यहाँ पर अब आपको करना क्या है, डायरेक्टली यहाँ पर एक छोटा सा टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, तो आपको चले जाना है शेयर पर। शेयर पर जाने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली आप Whatsapp के अंदर चले जाइएगा और जिसे भी भेजना है, जिस चैट को आपको भेजना है, डायरेक्टली उस चैट को यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से सेंड कर दीजिएगा। सेंड करने के बाद यहाँ पर आप देखिए कि बिना मैं डाउनलोड किए हुए उससे मैं इमेज भेज दिया, ये उसके पास भी चला जाएगा और वो देख भी लेगा। तो इस ट्रिक से आप बिना डाउनलोड किए हुए इमेज भेज सकते हैं, क्योंकि हम डाउनलोड करते हैं तो बहुत सारे इमेज डाउनलोड करना पड़ता है, कोई कोई अच्छा लगता है, कोई कोई नहीं लगता है, लेकिन अब डायरेक्टली आप गूगल से ही शेयर कर कर भेज सकते हैं। तो है ना बहुत कमाल का ट्रिक। अब हम बात करेंगे थर्ड नंबर के ट्रिक के बारे में, जो कि बहुत ही आपके लिए यूजफुल साबित होगा। तो जैसे कि आप कोई भी किसी को मैसेज करते हैं, जैसे कि अपने गर्लफ्रेंड को या फिर बॉयफ्रेंड को कुछ भी आप मैसेज किए, वो गलती से कुछ और लिखा गया, जैसे कि आपको कुछ और लिखना था और वहां पर कुछ और लिखा गया, तो उसे आप डिलीट करते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आप होल्ड करते हैं और उसके बाद यहाँ पर डिलीट पर प्रेस करते हैं, तो कभी-कभी क्या होता है कि डिलीट फॉर एवरीवन की जगह डिलीट फॉर मी पर टैप हो जाता है। ये मेरे साथ भी होता है, आपके साथ भी कभी ना कभी हुआ होगा। तो इसमें क्या होता है कि अगर हम डिलीट फॉर एवरीवन करते हैं तो उसके, अ, जैसे कि चैट में से भी वो डिलीट हो जाएगा, लेकिन डिलीट फॉर मी कर देंगे तो सिर्फ मेरे चैट से डिलीट होगा, उसके चैट से डिलीट नहीं होगा, फिर वो पढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पर बहुत ही अच्छा अपडेट आया है, जैसे कि आपसे गलती से डिलीट फॉर मी पर प्रेस हो गया तो यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि एक ऑप्शन आ जाएगा आपको उंडो का। ये आपको एक से दो सेकंड का टाइम देगा, उसी में आपको सारा सेटिंग्स करना है। पर आप देखिएगा कि मैं इसे टैप किया और टैप करने के बाद यहाँ पर डिलीट पर गया और डिलीट करने के बाद डिलीट फॉर मी पर मैं प्रेस करूंगा तो फिर ये दोबारा भी मैं ला सकता हूँ। यहाँ पर डिलीट फॉर मी पर प्रेस किया तो यहाँ पर देखते हैं उंडो का एक ऑप्शन आ गया, इस पर मैं प्रेस करूंगा तो ये जो इमेज है वो दोबारा आ जाएगा। देख लिए कैसे आया, एक बार और मैं दिखाता हूँ। इस पर मैं प्रेस किया, उसके बाद यहाँ पर डिलीट किया डिलीट फॉर मी पर प्रेस किया और यहाँ पर उंडो किया तो ये जो इमेज है वो दोबारा आ गया। तो ये आप भी अपने फ़ोन में अब कर सकते हैं। ये अपडेट सबको मिला है, तो ये अपने फ़ोन में एक बार जरूर करके देखिएगा। अब हम बात करेंगे फोर्थ नंबर के ट्रिक के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा वीआईपी ट्रिक है। मैंने आपको बोला था कि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल साबित होगा। तो जैसे कि आप किसी से Chat कर रहे हैं और Chat करने के लिए आप क्या करते हैं, यहाँ पर देखते हैं मैसेज पर प्रेस करते हैं, उसके बाद यहाँ पर कुछ लिखते हैं, तब यहाँ पर वो सेंड का ऑप्शन आता है। लेकिन यहाँ पर आप खाली कुछ भी भेज सकते हैं नहीं ना। यहाँ पर देख लीजिए मैं खाली यहाँ पर भेजा हूँ, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, फिर भी ये सेंड हो चुका है। अगर आप अपने फ़ोन में कीजिएगा तो आपसे ये नहीं होगा। जब तक आप कुछ भी लिखिएगा नहीं तब तक यहाँ पर सेंड का बटन आएगा नहीं। अगर आप कुछ नहीं लिखिएगा तो यहाँ पर आपका जो है ये माइक का ऑप्शन देगा। लेकिन यहाँ पर अब आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको चले जाना है क्रोम में, अपने फ़ोन के क्रोम में चले जाना है या फिर गूगल में चले जाइएगा और यहाँ पर आपको सर्च करना है Empty text. यहाँ पर आप सर्च कीजिएगा Empty text और उसके बाद यहाँ पर सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा Empty कैरेक्टर्स का, इस पर आपको प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लिप टू क्लिपबोर्ड, यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर आपको प्रेस करना और इसे कॉपी कर लेना है। तो ये हमारा कॉपी हो चुका है। उसके बाद हम बैक चले आते हैं। बैक आने के बाद अब डायरेक्टली आपको जाना है Whatsapp Chat में, जिसको आप भेजना चाहते हैं उस चैट के अंदर आप चले जाइएगा और उसके बाद यहाँ पर इसे पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, फिर भी यहाँ पर सेंड का बटन आ चुका है। इस पर हम सेंड करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, फिर भी यहाँ पर सेंड हो गया। अगर आपको लंबा भेजना है तो यहाँ पर पेस्ट कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा नीचे कीजिएगा, उसके बाद फिर यहाँ से एक बार पेस्ट कीजिएगा, नीचे कीजिएगा, एक बार और पेस्ट कीजिएगा, नीचे कीजिएगा, उसके बाद इसे सेंड कर दीजिएगा। तो वो भाई जिसे भी आप भेजेंगे ना वो तो भाई आपसे शौक ही हो जाएगा कि भाई तुमने अपने फ़ोन में ये कैसे कर लिया, कौन सा अपडेट आया, ये सारे आपसे पूछने लगेंगे। तो इस ट्रिक से आप किसी से भी प्रैंक कर सकते हैं, या फिर अपनी गर्लफ्रेंड से, या फिर अपने बॉयफ्रेंड से, या फिर किसी से भी, और किसी को भी शौक भी दे सकते हैं। तो है ना बहुत कमाल का अपडेट। तो ये आपको अपडेट मिलेगा कहाँ, तो अगर आपका बीटा वर्जन है, Whatsapp बीटा वर्जन है, तो आपको वो अपडेट मिल गया होगा। अगर आपका Whatsapp बीटा वर्जन नहीं है तो आपको तीन या चार दिन के अंदर आपके फोन में भी अपडेट आ जाएगा, क्योंकि Whatsapp जो भी अपडेट लाता है सबसे पहले बीटा वर्जन वाले को देता है, उसके बाद ही Whatsapp में आता है। तो आपको दो या तीन या फिर चार दिन में आपको वो अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो अपने फोन में इसे ट्राई जरूर कीजिएगा कि आपको कैसा ये अपडेट लगा, हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। तो है ना बहुत कमाल का ट्रिक। तो मिलता हूं दोस्तों।